तो आज आप लोगों के लेकर आएं कुछ ऐसी टिप और ट्रिक्स जिससे आप अपना टाइम और पैसे दोरों ही बचा सकते हैं बहुत ही कम समय में वीडियो शुरू करने से पहले जिसने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्ली जल्दी से सब्सक्राइब करो ब करेड़ी में बेलन तो हमारे साथ एक बहुत बड़ी प्राद को किसे चिपक करएं तो आज मैं आपके लिए कुछ अईसे ठवक रहा है मुझ आपकर एंब रोटाइब कर आएं कर यह सारे जन जल्दी कर आएं और आपका चिपक घाएंगे और आपका जो रात का आटाब ग लेंगे ऐसे लगा के तो बिल्कुल नहीं चिपकेगा रोटी बहुत इजी बन जाएंगी बहुत आसानी से बन जाएगी तो चली जल्दी से स्टार्ट करते हैं तो हमें करना कैए सिंपली गैसान कर लेनी है यह मेरे पास लाइटर थाई वाला तो इसी से गैसान की अब हमें क्या करना है यह सम्पली बेलन को ना ऐसे इस आग जाता है और जैसे ही अभी ठोड़ा ठंदा हो जाएगा अभी मैं आपको दिखाती हूं रोटी बेल के कि अब इस पर चिपकती है रोटी या नहीं खुद आपको मेरे सामने देखेगा हलका सा इसमें माटा लगाएंगे पहले भी माटा लगाया था पर तब भी चिपक रहा थ है अगर आपको वी टिप अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइज जरूर की चाहिएगा वीडियो को शेयर कीज़ेगा कॉमेंट करके जरूर बताना टिप कैसी लगी इसी के साथ चलते हैं अपनी नेक्स टिप की तरफ तो नेक्स टिप जो हमारी होने वादी हो बहुत जादा यूसफुल है कहीं बार ऐसा होता है कि कुछ वर्किंग लोग या जॉब करने वाले जब कहीं भी बहार रेंट पे रहते हैं तो उनके पस तवा वैलिवल नहीं होता है तो मैं आपके बताती हूं आपके पास कोई कुकर हो बगोना हो कुछ भी हो तो आप ऐस इसा इसे एजरी रोटी बना की इसमें सेख सकते हैं बिलीव में आसे साइड में भी आप तीन-चार लगा सकते हैं हलका सा पानी लगा कर तो नेगे होने वाली इसे बलीव में रातकि को लिए तो क्या होता न ऐसे फूल सी जाती है एक पानी जैसा हो जाता ना तो बगत करता गीली सी हो जाती है तो उस रोटी को बासी रोटी को हम ताजी कैसे बना सकते हैं आपको करना क्या है नॉर्मली टिफिन लेना है अब इस टिफिन को अच्छे से बंद कर देना है रोटी इसके अंदर रखे नेक्स टैप हमारा बहुत यूसफल होने वाला प्लीज एक बा पानी में भीगना नहीं चाहिए वहना रोटी के अंदर पानी चला जाएगा और अभी हमें इसको कर देना है बंद और हमें तब तक वेट करना जब तक एक सीटी के आते हैं को करना क्या है ये कूकर सीधा खोल देना है और उसके बाद आप देखना कमाल मैजिक सीरिसली अब समझ में नहाता कि एनका क्या करें तो बढ़ इसे बाकस में भी डख सकते हैं तो अब भी मैपको रोटी को ढरती हूँ कि जो रोटी कैसी हो गई है तो यहां देखें हमने बाकस कोल दिया है और रोटी हमारी गरम हो गई है प्लस हुआ यह जिर रोटी बिल्कुल फ्रे ना बरसात में ना नमक सील जाता है और समझने आता है कि इसको यूस कैसे करे और डबे में भी चिपकने लगता है तो आज आप लोगों के लिए बहुत यूसफुल में टिप लेकर आई हूँ बरसात आ रही है जैसे कि तो सीलन तो बहुत जाद हो जाती है नमक भी यार हलका सबी बॉक्स खुला रहा जाए तो बहुत जादा सीलन जाती है तो सीलन हम कैसे हटाएं आज मैं आपको दिखाने वाली हूँ तो हमें करना क्या है सिंपली गैस आउन करनी है और गैस पर रखना है तक लूही का तवाही रखेगा、 यह जाए जाएं और जब यह थोड़ा से गरम होशे है और धीर धीर यह जागना करना से वह लता है तो आप दी जरूर ट्राइ कीजएगा आपकी हेल्थ और टाइम दोनों की बचत होगी और आपकी प्लस जो वेस्टिज थी अब भी नहीं होगी सीला वर नमक भी आपकी काम आएगा तो नेक्स साइम से जब भी आपका नमक ऐसे सीलने लगे ना तो एक बार ये टिप जरूर याद रखना इसको ट्राइ करके मुझे प्लीज नीचे कॉमें सेक्शन में जरूर बताना वीडियो अच्छे लगी हो तो वीडियो को लाइक करेगा शेयर करेगा कॉमेंट करके के लिए बाई टेक किया थैंक्स वर वाचिंग मी